हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट, आज मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class eight के मैथ की एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन से लिया गया है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन चैप्टर से। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपको सही से समझ में आ जाए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया, ये क्वेश्चन नंबर फोर का सी है, subtract four p square q minus three p की p q plus five p q square minus eight p plus seven q minus ten from eighteen minus three p minus eleven q plus five p q minus two p q square plus five p square q. तो ये हमारे पास क्वेश्चन है और हमें इसको subtract करना है। मैंने आपको इससे पहले बहुत सारे वीडियोस बनाए हुए हैं सब्ट्रैक्शन पे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के, जैसे कि फोर ए फोर बी, मेरे प्लेलिस्ट में आप जा करके देख सकते हैं। तो उसमें मैंने बताया है कि सबसे पहले हम फ्रॉम को देखते हैं। किसको देखते हैं? फ्रॉम को देखते हैं। और फ्रॉम के बाद में जो आता है उसको हम सबसे पहले लिखते हैं। मतलब फ्रॉम के बाद वाले में से फ्रॉम के पहले वाले को subtract करना है। अगर मैं एक साधारण भाषा में बोलूं तो इसमें से इसको माइनस करना है, ठीक है। तो चलो फिर शुरू करते हैं सोल्यूशन। अब देखो, इसको करने के दो मेथड हैं, by column method, by horizontal method. तो मैं सबसे पहले आपको कॉलम मेथड बताऊंगा, फिर कोशिश करूंगा हॉरिजॉन्टल मेथड बताने की, ठीक है। So by using column method, ठीक है। कॉलम मेथड में सबसे पहले मैंने बोला कि फ्रॉम के बाद जो होता है उसको पहले लिखा जाता है, तो इसको हम पहले लिखेंगे। लेकिन इसको लिखने से पहले हम क्या करेंगे, जैसे जो हायर पावर है उसको सबसे पहले राइट करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से देखो, इसमें हायर पावर क्यू स्क्वायर है और इसमें हायर पावर क्यू स्क्वायर है, तो मैं इसको सबसे पहले लिख लेता हूँ। आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं सबसे पहले लिख रहा हूँ ये वाला फाइव। दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। फाइव पी स्क्वायर क्यू, इसके बाद मैं ये राइट कर ले रहा हूँ minus two p q square, ठीक है। फिर अब मैं राइट कर रहा हूँ five p q minus eleven q minus three P, और जो वैल्यू होगी उसको सबसे आखिरी में रखेंगे प्लस एटीन। अब देखो यहाँ पर कोई साइन नहीं है लेकिन प्लस होता है, जहाँ पे कुछ नहीं होता वहाँ पे क्या होता है, प्लस होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या रखा प्लस एटीन। अब आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है, इधर उधर आप राइट कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आपने एक बार जब इसको राइट कर लिया तो जब दूसरा राइट करेंगे तो उसमें देखेंगे कि पी स्क्वायर क्यू वाला कौन सा टर्म है। तो देखो पी स्क्वायर क्यू वाला ये वाला टर्म है, तो इसको इसके नीचे राइट करेंगे। क्या राइट करेंगे, फोर पी स्क्वायर क्यू, ठीक है। अब हमें ढूंढना है पी क्यू स्क्वायर, तो देखो पी क्यू स्क्वायर यहाँ पर है तो इसको राइट करेंगे यहाँ पर plus five P Q square. फिर इसके बाद पी क्यू वाला टर्म राइट करेंगे तो यहाँ पर है P Q minus three P Q. अब हम क्यू वाला टर्म राइट करेंगे तो यहाँ पर है हमारे पास प्लस सेवन क्यू। अब हम पी वाला टर्म राइट करेंगे तो माइनस एट पी, फिर नंबर वाला टर्म यानी कि माइनस टेन। एक बार मैच कर लेते हैं, four P square Q five P Q square minus three P Q plus seven Q minus eight P minus ten. अगर एक बार आप इसको सही लिख ले जाते हो तो सब्ट्रैक्शन करने में उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। ये मान लीजिए हमारी सब्ट्रैक्शन लाइन हो गई, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, पहले तो जो नीचे वाला एक्सप्रेशन है, ये वाला ये वाला जो एक्सप्रेशन है, इन सबके साइन चेंज करने होते हैं क्योंकि सब्ट्रैक्शन में साइन बदल जाते हैं। तो जैसे ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगा, और ये नेगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा, और ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव, और नेगेटिव है तो पॉजिटिव, सबके साइन बदल जाएंगे। अब देखो यहाँ पर फाइव बड़ा है फोर छोटा है, तो फिर साइन फाइव का आएगा, यानी कि ये हो जाएगा वन पी स्क्वायर क्यू। अब वन आप लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब देखो ये साइन माइनस है और ये साइन माइनस है, तो साइन माइनस का ही आएगा, साइन सेम है तो नंबर जुड़ जाएंगे, ठीक है, साइन सेम है तो नंबर जुड़ जाएंगे, क्या हो जाएगा सेवन पी क्यू स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर साइन प्लस और प्लस का है सेम है तो जुड़ जाएगा, साइन प्लस आएगा, five plus three eight P Q. अभी साइन माइनस माइनस का है सेम सेम है तो साइन सेम आएगा, इलेवन और प्लस सेवन कितना हो जाएगा एटीन क्यू। प्लस और माइनस साइन डिफरेंट है तो सब्ट्रैक्शन होगा, बड़े नंबर का साइन प्लस आएगा, Eight minus three five P. अभी यहाँ पर प्लस और प्लस है तो दोनों जुड़ जाएगा twenty eight, ten plus eighteen कितना होगा ट्वेंटी एट। तो इस प्रकार से ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अब देखो यहाँ पर आप वन हटा दो क्योंकि पी पी स्क्वायर क्यू को अगर आप वन में मल्टीप्लाई करोगे तो वही आएगा, यानी कि वन एज ए कोफिशिएंट नहीं लिखा जाता है। आपको जब जरूरत होगी तब आप लिख लेना। तो देखिए कॉलम मेथड से ये हमारा आंसर हुआ इस सब्ट्रैक्शन का। अब हम करेंगे बाई हॉरिजॉन्टल मेथड। किससे करेंगे? By horizontal method. Now by using horizontal method. मैं आपको दोनों मेथड से बता देता हूं क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जिनको एक मेथड नहीं समझ में आता, दूसरा समझ में आ जाता है। तो आपको जो अच्छा लगता है आप उससे करो। तो देखो बाई हॉरिजॉन्टल मेथड में क्या होगा कि फ्रॉम के बाद वाला जो नंबर होगा उसको हम पहले राइट करेंगे। मतलब ये जो हमारा अठारह है इसको हम पहले राइट कर ले, लेकिन ध्यान रखना आपको एक ब्रैकेट लगाना जरूरी होता है। मैंने यहाँ पर बिग ब्रैकेट लगा दिया। Eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square plus five P square Q. इसमें एक चीज का दिक्कत नहीं होता है कि किसको किसके नीचे राइट करना है। अब यहाँ पर देखो सब्ट्रैक्शन करना है तो यहाँ पर आप माइनस साइन लगा दीजिए और फिर दूसरे के लिए ब्रैकेट ओपन, ये लिख दीजिए four four P square Q minus three P Q plus five P Q square minus eight P plus seven Q minus ten. अब यहाँ पर आपको एक चीज समझना है कि भाई देखो ये जो साइन है जब इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो जिसका साइन प्लस है वो माइनस हो जाएगा और जिसका साइन माइनस है वो प्लस हो जाएगा, यानी सबके साइन बदल जाएंगे इधर वाले का, इधर वाले में कोई भी चेंज नहीं होगा। तो इसको एज it is right कर लेंगे। Eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square plus five P square Q. अब यहाँ पर ये देखो इसका साइन माइनस आ जाएगा फोर पी स्क्वायर क्यू, ये साइन माइनस है तो प्लस हो जाएगा थ्री पी क्यू, ये साइन प्लस है तो माइनस हो जाएगा फाइव पी क्यू स्क्वायर, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा एट पी, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा सेवन क्यू, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब आप चाहो तो एक बार साइन के बारे में चेक कर लो कि क्या हमने सही लिखा है कि नहीं, इससे क्वेश्चन गलत होने के चांसेस कम हो जाते हैं। जैसे ये minus four P Q square P square Q, Plus three P Q minus का प्लस का minus five P Q square minus का प्लस एट पी प्लस का माइनस सेवन क्यू और माइनस का प्लस टेन पी। हाँ बिल्कुल हमने सही लिखा है। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्यूशन करने से पहले एक स्टेप और करेंगे, जो सेम टर्म का होगा उसको सेम साइड में लाएंगे, ठीक है। तो मैंने बताया है हम कोशिश करते हैं कि जो हाईएस्ट पावर होती है उसको पहले लिखते हैं। तो सबसे पहले देखो ये फाइव पी स्क्वायर क्यू है, इसको आप पहले राइट कर लीजिए, फाइव पी स्क्वायर। मैं थोड़ा पेन चेंज कर लेता हूं क्योंकि इससे आपको दिखेगा नहीं। फाइव पी स्क्वायर क्यू, इसके बाद देखो मतलब हमने ये वाला राइट किया फाइव पी स्क्वायर क्यू। अब हमें पी स्क्वायर क्यू कहाँ पे मिलेगा, तो पी स्क्वायर क्यू यहाँ पे मिलेगा, कितना, minus four P square Q, ठीक है। अब हम दूसरा देखेंगे, ये minus two P Q square, ठीक है। क्या देखेंगे, minus two P Q square. अब एक हमने ले लिया जब ऐसा, तो ऐसा ही हम दूसरा ढूंढेंगे और वो हमें यहाँ पे मिलेगा minus five P Q square. अब हम यहाँ पर ये वाला राइट कर लेंगे P Q plus five P Q. अब पी क्यू वाला टर्म और कहाँ पे मिलेगा, तो देखो पी क्यू वाला टर्म यहाँ पे मिलेगा, कितना, प्लस थ्री पी क्यू। आगे देखेंगे हम यहाँ पर, तो हम अब यहाँ पे से राइट करेंगे पी वाला टर्म माइनस थ्री पी। तो पी वाला जब हमने टर्म राइट कर लिया तो यहाँ पर है पी वाला टर्म प्लस एट पी, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर क्यू वाला टर्म राइट करेंगे माइनस इलेवन क्यू, यहाँ से राइट कर लेंगे माइनस सेवन क्यू, ठीक है। इसको हम टिक करते हुए चलेंगे तो फायदा ये होगा कि हम भूलेंगे नहीं। अब यहाँ से हम राइट कर लेंगे एटीन प्लस एटीन, इसके बाद हम इसको राइट कर लेंगे प्लस टेन। आप देखिए आपके सारे नंबर आपको टिक दिख रहे हैं, इसका मतलब आपने सबको राइट कर लिया है। तो अब क्या करना है, अब बस माइनस कर दीजिए। देखिए five P square Q minus four P square Q, तो फाइव में से फोर माइनस होगा तो कितना बचेगा, वन। वन लिखते नहीं है, पी स्क्वायर क्यू, ठीक है। अब यहाँ से माइनस टू और माइनस फाइव दोनों सेम सेम है तो ऐड हो जाएंगे minus seven P Q square. यहाँ जब आएंगे तो प्लस फाइव पी क्यू और plus three P Q add हो जाएंगे एट पी क्यू। अब यहाँ जब आएंगे तो माइनस थ्री पी और plus eight P, sign different है तो eight minus three five plus five P. यहाँ जब आएंगे तो माइनस इलेवन और माइनस सेवन हो जाएगा माइनस एटीन क्यू, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए प्लस एटीन और प्लस टेन हो जाएगा प्लस ट्वेंटी एट। तो इस प्रकार से ये हमारा आंसर आया इस क्वेश्चन का। तो आपने देखा, आप चाहे हॉरिजॉन्टल मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करो और चाहे आप कॉलम मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करो, आंसर सेम आना है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। आप video को पॉज करके इस क्वेश्चन को राइट डाउन कर लें। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि क्वेश्चन आपको कैसा लगा। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियोज लेके मिलते रहेंगे अगले video में। तब तक के लिए thank you class.